देसी गायों का डेयरी फार्म। ऐसी कौन सी देसी गाय हैं जो आपका 50 लीटर दूध देती है? देसी गायों का गौमूत्र की बिक्री कहां पर करें? देसी गायों की ब्रांडिंग किस तरीके से कर सकते हैं? देसी गायों से डेयरी फार्म स्टार्ट करना फायदे का सौदा है या उससे आपको नुकसान होगा? फायदे हैं तो क्या हैं और नुकसान है तो क्या है? यह सभी चीजें एक बेसिक इंफॉर्मेशन देसी गाय के डेयरी फार्म पर हम आपको बताएंगे। चलिए यह वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि देसी गाय कौन सी होती है। जो गायें भारतीय मूल की हैं वह आपकी देसी नस्ल की गायें हैं। यह आपकी 35 से 40 नस्लें हैं भारत की जो आपकी देसी में काउंट होती है। अब हम आपको बता देते हैं कि सबसे पहला फायदा आपका देसी गाय की जब आप डेयरी करते हैं तो उसका क्या होता है। सबसे पहले ये गायें आपकी बीमार कम होती है। दूसरा, इंफ्रास्ट्रक्चर पर ज्यादा खर्च करने की जरूरत नहीं होती है। तीसरा, दूध अगर अच्छे से ब्रांड करे तो आपका 100 से 120 रुपए लीटर भी यह दूध आपका बिक जाता है। चौथा, यह आपका ए टू मिल्क होता है, जिसका ए टू मिल्क आपका बहुत फायदेमंद होता है शरीर के लिए भी। पांचवा, आप गोमूत्र की भी बिक्री कर सकते हैं जिससे आप एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमा सकते हैं। यह आपका दस रुपए लीटर तक आपका बिक जाता है। और अगर आप अच्छे से ब्रांड करें तो आप देसी गायों के गोबर की भी बिक्री कर सकते हैं। अब हम आपको बता देते हैं देसी गायों का डेयरी फार्म में पालने का नुकसान क्या है। सबसे पहला, ब्रांड करना यहाँ पर आपका बहुत मुश्किल होता है। जहां पर भारत में दूध आपका चालीस रुपए लीटर आसानी से मिल जाता है, वहां पर आप 100 से 120 रुपया जब भी आप बेचते हैं तो यह कोई आसान काम नहीं है। अब हम आपको बताएंगे ऐसी देसी गायें जो आपका 50 लीटर दूध देती है। किसान भाइयों, आपने सुना होगा ब्राजील में एक ऐसी गिर गाय है जो आपका 50 लीटर दूध देती है, लेकिन यह आपका आधा सच है। जो आपकी ब्राजील में गिर गाय हैं वो असल में गिर गाय नहीं, गिरलैंडो गाय हैं। उसकी नस्ल आपकी गिरलैंडो है, जो गिर गाय और एक दूसरी नस्ल की गाय आपकी क्रॉस ब्रीड करी गई है। तो कहने का मतलब यह है कि जो ब्राजील में आपकी गिर गाय हैं वो एक देसी नस्ल की गाय नहीं है। तो यह फैक्ट हमने आपका क्लियर किया है। आने वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि देसी गाय का दूध ब्रांड कर एक अच्छे रेट पर आप किस तरीके से बेच सकते हैं। काव यूरिन, जो आपका देसी गाय का यूरिन है वो आप किस तरीके से बिक्री कर सकते हैं। जो आपका देसी गाय का गोबर है उसकी बिक्री किस तरीके से कर सकते हैं। यह सभी चीजें आने वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो किसान भाइयों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप यह वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय किसान। तो आपका क्या हाल चाल है? कुछ तो बोलिए। क्या?